आज का वीडियो फ्रेंड्स आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है, क्योंकि मैं आज लेकर आई हूँ गर्मियों की सबसे शानदार सब्जी kathal ki sabji. तो kathal ki sabji आप लोगों ने घर में कई बार बनाई होगी, लेकिन जो मेरी रेसिपी से आप बनाओगे ना तो आपका ज़्यादा काम बढ़ेगा और ना ही आपको बहुत ज़्यादा बर्तन बेकार करने की ज़रूरत है। एक ही बर्तन में एक ही बार में डायरेक्ट फ्राई करके ये सब्जी बनाने वाली हूँ और ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इस सब्जी को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक किलो kathal. ये मैं बाज़ार से लाई हूँ और बाज़ार से ही मैंने इसको कटवा लिया था। इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद अब मैं इसको एक इंच के पीसेस में कट कर लूँगी और जो इसके बीज हैं उनको अच्छे से निकालूंगी। और छौंक के लिए मैंने बड़ा बड़ा प्याज कट किया है, लहसुन छीला है, टमाटर है, हरी मिर्च है और अदरक। तो सबसे पहले मैं लहसुन और प्याज को एक साथ पीस लूँगी और टमाटर, हरी मिर्च और अदरक को एक साथ पीसूंगी। तो दोनों ही बैटर मेरे तैयार हो गए हैं और दोनों को ही मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब तड़का लगाना शुरू करते हैं। तड़का लगाने के लिए सबसे पहले मैंने ली है एक कढ़ाई और उसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाल लिया है। सबसे पहले मैं इसमें जीरा डालूंगी और थोड़ा हींग मुझे ज़्यादा डालना है। और जो मैंने लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाया था उसको सबसे पहले इस पर डाल देना है और डालने के बाद इसको तुरंत चलाना है क्योंकि ये जले ना, और गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है। मीडियम फ्लेम पर इसको हल्का ब्राउन होने तक या तब तक कि ये अपना ऑयल ना छोड़ दे तब तक इसको पकाते रहना है। देखो लहसुन और प्याज दोनों ही कढ़ाई में अपना तेल छोड़ने लगे हैं। तो इस समय पर मैं इसमें ऐड करूंगी टमाटर का पेस्ट। जो मैंने टमाटर, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट तैयार किया था उसको भी इसमें डालकर करीब दो मिनट तक मुझे उसको भी मीडियम फ्लेम पर भूनना है, या फिर वही कि तेल ना छोड़ दे पूरा मसाला तब तक उसको भूनना है। अब इसको भी भूनूंगी। टमाटर वाला पेस्ट भी अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी कुछ मसाले। सबसे पहले मैं लूँगी एक कटोरी और कटोरी में सबसे पहले मैं डालूंगी एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और आप अपने टेस्ट के according red chilli powder add कर सकते हैं। मैंने एक चम्मच लिया है, आप इसमें देगी मिर्ची का भी प्रयोग कर सकते हैं, इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। मैंने नॉर्मल मिर्ची का प्रयोग किया है। आधा चम्मच लिया है मैंने गरम मसाला और नमक लिया है मैंने स्वादानुसार। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार करना है ताकि मसाले हमारे जले ना जब हम इसको कढ़ाई में डालेंगे। पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब मैं जो मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी को रोस्ट करके रख लिया था, पहले मैं इसमें कढ़ाई में रोस्टेड कसूरी मेथी को डालूंगी और उसके बाद ये मसाला भी डाल दूंगी।
मसाले को भी मीडियम फ्लेम पर भूनना है ताकि मसाले जले ना, और मसाले को भी अच्छे से भूनना है, क्योंकि जब तक मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा तो सब्जी में टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। मसाले को चलाते रहना है कंटिन्यू और गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कटहल। कटहल डालने के बाद कटहल को भी मसाले के साथ अच्छी तरह मिक्स करना है और इसमें थोड़ा सा मतलब कि आधा सा चमचा पानी ऐड कर देना है। तो पानी ऐड करने के बाद अब इसको लिड लगाकर पकने देना है। पहले गैस का फ्लेम हाई रखना है सिर्फ एक मिनट के लिए। जब सब्जी गर्म हो जाए फिर गैस का फ्लेम आपको मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम पर ही पूरी कटहल को पकाना है।
बीच बीच में आपको कटहल को चलाते रहना है ताकि कटहल जले ना। और कटहल बनकर तैयार हो गया है, इसको चेक भी कर लेना है। इस तरीके से अगर कटहल कट रहा है तो इसका मतलब कटहल बनकर तैयार है। अब मैं इसको धनिए से गार्निश कर दूंगी और इसे सर्व करूंगी। और कटहल बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Bye bye.